ओके तो फाइनलि जो 4500 की साइज में हमने रेंडर किया है basically.. यह हमारे पास finals हो चुका predis 5 ० हमें basically a frame buffer में क्या है दो चाहँ चीज़े लिए अच्syसे मिलती है जैसे की यहां हमें history मिल जाते है जितने भी हमने render इंडर किये हैं history में save और excit ap अगर आपको Render Image, अगर आपको kamera save करना है तो आप इस प्लस पक्लिक करेंगे तो यह history में save हो जाएगा इसे फाइदा है कि अगर आपने file close कर दी, बंद कर दी, reset कर दी तो भी history पक्लिक कर दी इसे call करते है अभ यह कुछ एक basically frame of a corrections होता है जिनको हम कर जब हम light mix लेते हैं तो basically यहां आपको सारी light दिखना start हो जाती है जो जो light आपने use की है फाइल में वो सारी आपको यहां मिलती है